अस्सलाम वालेकुम। आज हम Muesli बनाएंगे। कौन से ब्रांड वाली Muesli बनाएंगे? तो आज हम Bagrry's की Muesli बनाएंगे। पैकेट इस तरह से दिखता है। ये क्रंची Muesli है विथ आलमंड्स, रेजिन्स और हनी है इसके अंदर। पैकेट के ऊपर उन्होंने दिया है ये मल्टीग्रेन आलमंड्स एंड रेजिन्स हैं, 82%, 40% फाइबर रिच ओट्स हैं और 0% आर्टिफिशियल इंग्रेडिएंट है इसके अंदर। नो एडेड प्रिजर्वेटिव, इसके अंदर प्रिजर्वेटिव कुछ भी नहीं डाला। पैकेट के ऊपर इतना कुछ दिया है। पीछे देखिए कुछ इस तरह से दिया है, उनके बारे में दिए हैं, इसके अंदर क्या क्या है वो भी दिया है। इस सेट बनाने का तरीका दिया है, वार्म या फिर कोल्ड मिल्क डाल के इसे आप खा सकते हैं, ऐसा दिया। ये नेट वेट 750 ग्राम का है, 449 रुपीज़ में आपको मिलेगा। ये पैक किए जाने के 9 महीने के अंदर इसे कंज्यूम करना चाहिए और पैकेट ओपन करने के बाद 1 महीने के अंदर ही इसे ख़त्म करना चाहिए। तो चलिए पैकेट को खोल लेंगे। ऊपर इस तरह से पैक था, मैंने कट कर लिया और ये जिप लॉक में आती है और अंदर देखिए कुछ इस तरह से दिख रहा है। ये इसे एक प्लेट में एम्प्टी कर लूँगी, सारा कुछ कितना है उतना सारा ही। अगर हम इसकी इंग्रेडिएंट्स की बात करेंगे तो इसके अंदर रोल्ड ओट्स हैं 40%, होल व्हीट फ्लेक्स हैं 27%, wheat, sugar, iodise salt, malt extract and antioxidant इसके अंदर हैं। Inverted syrup, raisins, cornflakes, almonds, broken rolled wheat bran, oats bran, honey, antioxidant, ये सब कुछ दिया है। और इसकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे दिए हैं वो। जिन लोगों को इन चीज़ों से एलर्जी है वो कंज्यूम ना करें, वो भी दिया है। मैं एक बाउल में ये Muesli लूँगी। एक बाउल के अंदर कितना कुछ है वो देख लेंगे। ऐसा ही रैंडमली लिया है मैंने। एक बाउल Muesli लेके एक प्लेट में डाला है और इसके अंदर आलमंड्स और बाकी चीज़ें कितने हैं आप देख सकते हैं। इसके अंदर हम देखेंगे तो देखिए बादाम के टुकड़े हैं इसके अंदर, छोटे-छोटे वाले नहीं हैं, अच्छे खासे बड़े वाले हैं। एक बादाम में 2 पीसेस किए हैं, नहीं तो 3 उतने बड़े-बड़े पीसेस हैं। इतने सारे बादाम हैं और इसके अंदर रेजिन्स भी हैं मनु के, वो भी अच्छे खासे ही हैं। और इसके अंदर व्हीट फ्लेक्स और ओट फ्लेक्स और बाकी का कुछ है प्लेट के अंदर। तो अब हम Muesli बनाएंगे। एक बाउल लिया है, उसके अंदर डालूंगी 3 चम्मच जितनी Muesli. आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मैंने 3 बड़े वाले चम्मच से लिया है। अब इसके अंदर डालूंगी मैं दूध। ये दूध नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला है, गर्म नहीं किया, ऐसे ही डाल रही हूँ। जितना चाहिए उतना दूध आप इसके अंदर डाल सकते हैं। डालने के साथ ही ऐसे ही आप खा लीजिए तो अंदर बहुत ही ज़्यादा क्रंची होगा। मैं आपको एक बाइट खा के दिखाऊंगी।
देखिए हर एक बाइट में क्रंच है इसके अंदर, क्योंकि उसके ऊपर ही उन्होंने लिखा है क्रंची Muesli. ऐसे ही आप लेके खा सकते हैं या फिर आप अपने मन के हिसाब से और थोड़े से इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स, फ्रेश फ्रूट्स कुछ भी डाल सकते हैं। मैं इसके अंदर डालूंगी दो अखरोट तोड़ के, या फिर आप अपनी पसंद से कोई भी नट्स डाल सकते हैं, जैसे कि काजू, पम्पकिन सीड्स कुछ भी डाल सकते हैं। और एक स्मॉल साइज़ का बनाना मैंने कट करके लिया है, वो इसके अंदर डाल दूँगी। और दो पीसेस एप्पल के मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है, वो भी इसमें डाला है। अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसे। आप चाहे तो इसके अंदर चिया सीड्स भी डाल सकते हैं, फ्लैक्स सीड्स, कोई भी आपकी पसंद की सीड्स वाले नट्स डाल सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे और खाएंगे इसे। ये आपके पेट को फुल रखती है, इतना सा खाएंगे तो आपका पेट भरा रहेगा। अभी चाहिए तो Bagrry's का Muesli लाइए। इस ये Bagrry's के अलग अलग आपको Muesli मिलेंगे, जैसे कि नो एडेड शुगर वाली Muesli है, फ्रूट एंड नट वाली Muesli है। मैंने क्रंची Muesli लाई हूँ with almond, raisins and honey है इसके अंदर। तो वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। खाना का आपको बताऊंगी तो टेस्ट के हिसाब से देखेंगे तो अच्छा है और क्रंची भी है। थोड़ी देर तक आप इसके अंदर छोड़ेंगे तो ये सॉफ्ट भी हो जाएगा, जैसे खीर वगैरह रहती है ना, बिल्कुल वैसे रहेगा। शक्कर वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, लाइट सा मीठा है इसके अंदर। जो लोग मीठा नहीं पसंद करते, डाइट पे हैं, तो उनके लिए अच्छा है। इसके अंदर शक्कर डाली गई है, ऐसा नहीं है कि इसमें बिल्कुल भी शक्कर नहीं डाली है। इसके अंदर शुगर भी ऐड किए हैं उन्होंने और मीठे के हिसाब से करेक्ट है। जो लोग मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं उनके लिए नहीं, लाइट सा मीठा है इसके अंदर। तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। इस वीडियो को आपकी फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।